Hey legends what's up स्वागत है आपका एक बिल्कुल एक वीडियो में राज फीडियो में हम बात करेंगे को जो इसे वैसे वीडियो नहीं बनने बाले या फिर मांगा कि जो पैंने से उसको एक्स्पेंड नहीं करने बाले हमें अविर प्रूर से लेके आखिर तक कहां जीतने वाला है हम यह भी बोलेंगे कि शुवात यह कहां से हुआ था इन दोनों के फाइट्स के पीछ और हम यह भी बोलने वाले हैं कि आगे जाके कौन जीतेगा और इसका पूरा डीटेल और डीप रिसर्च करके हम इसको एनलाइस करके इसका फाइनल रेसल्ट बोलने वाले हैं और इसी घरन से हमने इस टॉपिक को फोर पार्स में डिवाइट करके रखा हैं और तर इस वीडियो में हम पहले दो पार्स को कवर करेंगे और एक अलग सा वीडियो बनाएंगे इस लास दो पार्स को कवर करने के लिए नहीं तो यह बहुत ही लंबा हो जाएगा और लोगों से स्ट्रॉंग इस्ट मतलब सॉसरर तो नहीं वह पहले सॉसरर था दा किंग ऑफ कर्सिस सुकुना वह पहले मिले दूसुकाइसन के सीजन वन के सेगन एपिसोड में जहां पर को चो डायरेटली सुकुना को टेस्ट करता है कि वह कितना पार्फुल है और वह तब यह भी ब मतलब गोजो के पास इतने सारे पावर सोने के वाउजूर्दी वह एक दम से टेस्ट करता है कि सुकुना एक्ट्वली कितना ज्यादा पावर होल्ड करता है जब उसके पास सिर्फ एक उंगली की पावर थी और उस फाइट के बाद दोनों को ही पता लग गया था कि यह दो तुम स्री बहुस नहीं हो इतने ताकत का फायदा कि अगर तुम से के गुलाब इसके साथ साथ सुकुना ने ये भी बोला था कि और इसके reply में गोजो ने भी ये बोला था कि मैं बहुत नसीब वाला हूँ कि मैं सुकूना का टार्गेट हूँ और अगर हम इंगलीज वाले फ्रेस की बात करें तो हुआ पर क्लियरली लिखा था और ये वाला फ्रेस दोबारा रिपीट होता है मांगा चैप्टर 221 में और ये जो रिपीटेशन से इससे बहुत सारे मांगा फैन्स करेंट भी हुए क्योंकि वह जो पहले वाला फील था वह उसमें सब लोग वेट कर रहे थे कि कब सुकूना और वो जो एक्चुली फाइट करेंगे और हम भी पता लगेगा कि कौन सबसे ज्यादा स्प्रॉंगेस है और वह बात सुनके सब लोग के दिमाग में एक अलग सा फील आ जाता है और सब लोग एक्साइट हो जाते हैं और हम तो देखी सकते हैं कि अभी का बैटे चल रहा है वह कितना खतरनाक है तो यह था उन लोगों का बैक स्टोरी इससे हटके में एक चीज और बोलना चाहूंगा यह मेरा स्पेशल थियोरी है कि गोजो सिफ अकेला एक बंदा है जो इतादोरी को वह उगलिया खाने दे है नहीं तो हाइड आप जो थे वह उंगलिया अपने पास रख रहे थे लेकिन गोजो सिफ अकेला बंदा था जो इतादोरी को ही डायरेक जब भी मिलता था उसको खिला देता था क्योंकि ऐसा हो सकता है जब सुकुना के पास सारे उंगलिया हो जाएंगे तब वह बाहा ज गोजो के उपर बात करेंगे गोजो का इंटेलिजेंस मतलब उसका दिमाग बहुत ही ज्यादा तेज है और इसका प्रूफ हम बहुत बार देख चुके हैं जब गोजो ने सीजन वन में जोगो को हराय था अपने इंटेलिजेंस से मतलब वह जानता था बॉइट कैसे काम कर लिया था और यह सब अगर हम छोड़ भी दे तब भी उसको सुधाने के लिए बहुत कुछ ऐसे सोच लेता था कि आगे जाके वह कैसा मूग चलने वाला है ताकि वह तोजी पे भारी बढ़ सके और गोजो का इंटेलिजेंस हम ऐसे गतावी नहीं सकते क्यूंकि उसने बहुत बार सब लोगों को बचाया है बहुत बार बहुत सारे बैटल्स अपने दिमाग से खेल के उसने बचाया है अगर हम बात करें दूस्टों के जीरो की तब भी उसने बहुत ही चालाकी से सब को ठीक ठाक वे में बचा लिया था सेजन 1 में भी बचाया था सेजन 2 में तो वो बचाई राए और यह वाला लिस्ट खतम भी नहीं होगा क्योंकि यह बहुत ही बड़ा है तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं गोजो के फिजिकल एबिलिटीज और उसके नॉर्मल डॉमेंड वाले powers के उपर तो बात करें गोजो के पास बहुत ही ज्यादा स्पीड है मतलब बचल का स्पीड लगभग बहुत बहुत जादा है और वो हम बहुत बाट देख चुके हैं उसके साथ-साथ जों के पास है टेलिपोर्टेशन का पावार तोजी वसिस गोजो की फाइट में भी और इसके साथ साथ हम यह नहीं भूल सकते हैं कि वो जो दिखने में तो skinny type का है लेकिन उसके पास बहुत ज्यादा immense power है एंड उसके बाद वो जो करसे रिजर्ब करके रखता है वो भी बहुत ही बहुत ही तरीका है क्योंकि उसकी वैसे वो multiple domains भी create कर सकता है और हम hand to head combats की बाद ना करते तो ही अच्छा है क्योंकि हमने बहुत बार देखा है कि वो hand to head combats में कितना ज्यादा अच्छा है मताब first fight of Sukuna and Gojo की उसमें जो fight sequence था वो बहुत ही अलग level पर चला गया था उसके बाद Jogo versus Gojo के fight में भी hand to head combats में बहुत ही अच्छी तरीके से खेला है उसके बाद Doji के साथ भी बहुत ही अच्छी तरीके से खेला है and last but not the least Gojo के six eyes जिसकी मज़द से वो उसको एक अलगी level तक ले जाता है और उसको यह powers अपने clan से ही मिलता है जो कि हम इतनों नहीं कर सकते इसके बाद हम बात करेंगे Gojo के joy cube techniques के बारे में तो Gojo के पास है limitless की technique infinity की powers और reverse curse technique जिसकी मज़द से curse technique blue curse technique red और hollow purple को भी control कर सकता है उसके साथ साथ अगर बात करें इसके पास है infinity की powers जिसको हम बहुत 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 जोर से आता है तो तब उतना ही slow हो जाता है वो जितना बास आएगा और इसकी मज़द से वो बहुत ज्यादा powerful बन जाता है reverse curse technique और वो अपने आपको भी heal किया था जो कि हम season 2 में देख सकते हैं तो जी वसेज गोजो के fight में और अगर हम बात करें गोजो के domain expansions के उपर उसके पास है unlimited void इसकी मज़द से गोजो किसी का भी band बजा सकता है और इस technique में गोजो एक अलगी environment बना लेता है जिसकी मुदत से बहुत सारे sensations बहुत सारे information लोगों के दिमाग में एक साथ आ जाता है और वो बंदा वहां से खिल भी नहीं बाता क्योंकि उसको समझी नहीं आता कि वह वहां पे क्या करेगा और lastly गोजो इन सारे abilities को बहुत ही बखूबी से बहुत ही ज्यादा अच्छी तरीके से handle कर सकता ह और हम कह सकते हैं कि गोजो इन सब में बहुत ही ज्यादा माहिड है और इसी कारण से गोजो मोस्ट पावफुल या पिर कहें तो strongest sorcerer है और जूट्सू काईसर इसके बात करते हैं यह में सुकुना के powers and abilities के बारे में सुकुना की बात करें तो सुकुना बहुत बहुत ही ज्य क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं और सबसे बड़ी बात experience matters the most हम MS-2 को तो देख ली सकते हैं कि इसके experience के वैसे को इतना ज्यादा पावर्फुल है और सेम सीमिलर टाइप हम इस पाई अगर अपलाई करें तो सुकुना भी बहुत ही ज्यादा experience है और इसी कारण से सुकुना इसके experience को लेके अपने powers के साथ अगर mix कर तो वो बहुत बढ़िया एक intelligent आदमी है मतलब curse है और वो किसी को भी बाजी मात दे सकता है तो अगर मैं इसके तो और detail में जाओ तो मैं आपको बता दू सुकुना ने कितनी चालाकी से यूजी को बोला था तो फिर एक काम करता है एक मुकाबला करता है और मैं जीत किया तो तुम्हें शर्त मानने पड़ेगी और अगर तुम जीते तो बिना किसे शर्त के तुम्हें जिन्दा कर दूँगा और यूजी as usual वो राजी भी हो जाता है क्योंकि वो overconfirint था और सुकुना को पता था कि यूजी हाने वाला है औ हम आगे भी देखे थे और आगे भी देखने वाले हैं और अगर बात करें सुकुना के physical abilities के बारे में तो सुकुना के पास है incredible strength, बहुत better in reflex, re-silence और सबसे बड़ी बात इसका बहुत ज्यादा curse energy strength की बात तो हम बहुत बार देख चुके हैं कि वो कैसे first episode में एकदम जब उसके पास सिर्फ एक उंगली की power थी तब उसने कैसे उस monster मतलब girls को हराया था एकदम first episode में जब हमने देखा और उसके बाद हमने आगे जाके भी देखा season 1 के episode 4 में कि वो expression grid को भी हराया था अपने physical abilities से उसके साथ साथ डोमें भी उसके बार में थोड़ी दर बात में बात करता हूं लेकिन अब जो मैं बताने वाला हूं सुकुना का इंडी silence मतलब वो बहुत दूर बूर भी सकता है मतलब वो जब बिल्डिक से jump लगाता है वो बहुत स्यादा powerful और बहुत impactful भी है और उसका पर आता उसके साथ उसके बाद भी बहुत सार ऐसे जगे थे जहां भी उसने हमको दिखाया कि उसके पास actually कितना ज्यादा ताकत है और करसेने जी की बात ना करे तो ही अच्छा है क्योंकि वो तो king of करसेस है यार वो उसके पास करसेने जी भर-बर के नहीं रहेगा तो और क इसके पास रहेगा और सबसे बड़ी बात उसका intelligence का एक और पर मुझे याद आ गया कि आप जड़ा नोटीस कीजिएगा जब एपिसोड पोड में सेसेन वन के मेगुमी के साथ जब वो पाइट कर रहा होता है एंड में उसने कहा था तुम्हारे शेकिगामी वो परच्छा इसे बने है ना तो ही इसका खुद का पावर है इसने इनहेरिट नहीं किया किसी से मुझे बस एक चीज़ समझ में नहीं आया तुम तब भागे क्यों थे तब मेगुमी में भी उसके बारे में सोचने लग दिया था बट फिट जाके सुकुना ने ये भी सोचा कि अगर मैं इसको जिन्दा रखू और इसको यूज करो इसके बाद मतलब यूजी के बाद तो उसको बहुत ज़ला फायदा होने बाला है और जो हम देख भी पा रहे है कि मांगा में अभी सुकुना यूजी के पास नहीं मेगुमी के बाड़ी के अंदर है सुकुना के जूद्सू टे तब उसको पी टज भी नहीं किया तो उसका सिर्क कट हो गया था वो जब स्पेशल ग्रेट से फायट कर रहा था तब भी उसने उस स्पेशल ग्रेट का पुला तुक्रेट कर दिया था और वह बहुत ही बैसरी लगा था वह बाला सीन जिसको मैंज एविदेंस लग सकते है इस पॉइंट के लिए उसके साथ दप् initiate एक ये और पावडेंग अनुन पायड पावड जिसकी मैंज से वishment कर सकता है जैसा जैसा पर यह ब्लास्ट आपने जोगो वर्स गोजो के पाइट में देखा था और जो जोगो ने ब्लास्ट किया था उससे भी कही ज्यादा एडवांस्ट और बहुत ही मैसिव वाला ब्लास्ट सुकूना कर सकता है किसी के ऊपर लास्ट पर नॉट अलीज सुकूना का जो डॉमेंड एक क्या है मतलब सुकूना माँ बैठा वाँ और भाई बहुत ही खतरनाथ टेकनिक है मतलब बहुत खतरनाथ टों है तो गाइस आज की वीडियो बस इतना ही मैंने बहुत ज्यादा लंबा वीडियो अभी तक तो बना दिया है क्योंकि मुझे लगा था कि ये वीडियो लंबा चाही जाएगा और कोई भी नहीं देखेगा इसलिए अब हम इसको यही पर ही एंड करेंगे और अगले वीडियो में जो मैं दो दिन दीन में अपलोट कर दोंगा इस वीडियो के बाद तो उस वीडियो में मैं बताऊंगा कि शुकुना और गोजो का जो फाइट है मांगा में चल लाए उसके उपर थोड़ा बात करेंगे और पाइनल रिजल्ट भी बोलेंगे कि अब एंड में कौन चीदेगा तो आज की वीडियो पस इतना ही अगर मैंने कोई भी इंफॉर्मेशन मिस कर दिया तो आप हमें बता सकते हो और उसके साथ साथ आप हमें ये भी बता के और एक बात अगर आप अगे जाके बहुत सारे में वीडियो पा सके और एंड में मैं जो कहता हूं सो मिलते के से दूसरे वीडियो में तब तक के लेंड में देखते रहें और चीछ कर चड़ें सब्सक्राइब से देखते और